नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान मध्य प्रदेश के मुआरी गांव में मौजूद है। ये छिंदवाड़ा लोकसभा सीट है। loksabha chunav 2024 को लेकर चर्चाएं गर्म है, लेकिन गांव की आबादी कहते हैं 70% लोग जो है वो गांव में रहते हैं और गांव में क्या कुछ माहौल बना हुआ है 2024 के चुनाव को लेकर तमाम लोगों से बातचीत करने वाले हैं। क्या सोच रहे हैं 2024 में क्या होगा? मोदी जी बहुत सारे कह रहे कह रहे हैं 400 के पार 140 करोड़ का मेरा परिवार है, वो परिवार जो है इस बार जिता के ले जाएगा।
140 करोड़ का परिवार है मोदी जी का।
हाँ।
हम भी सनातनी है, हम भी राम के भक्त हैं, लेकिन हम अंधभक्त नहीं हैं।
हाँ। अच्छा।
हम तो ये जानते हैं कि आज तक जो काम हुए हैं सत्तर साल में जो कांग्रेस ने आपको जहाँ लाके खड़ा करी, आपने उसको नेस्त नाबूद कर दिए हो।
हम्म।
और रही आज हमारे ज़िले की बात, तो हमारे ज़िले में हमको प्रधानमंत्री के कार्यों की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है।
हाँ। अच्छा।
हमारे ज़िले में चाहे विधानसभा हो चाहे लोकसभा हो, हमारे यहाँ सिर्फ कमलनाथ जी, हमारे विधायक से लेकर सांसद और मंत्री तक सिर्फ कमलनाथ जी हैं।
हाँ।
हमारी सारी समस्याओं का निपटारा जो छोटे स्तर से बड़े स्तर तक की हैं, चाहे
हाँ। बीजेपी कह रही है कि इस बार जो है एमपी में उनतीस की उनतीस सीटें ले जाएंगे।
बिल्कुल नहीं ले जा सकते। पीछे कम से कम दस सीटें में कांग्रेस की आएंगी।
अच्छा, दस सीटें।
हाँ, दस सीटें कांग्रेस की आएंगी।
अच्छा, ये बताइए कि जिस तरीके से बीजेपी अभी आ, तमाम जगहों पर रैलियां कर रही है और वो कह रहे हैं कि मोदी की गारंटी, अब गारंटी क्या लग रहा है आपको?
अनाप शनाप अवैध पैसा कमाए तो रैली में तो खर्चा करेंगे ना, कहाँ करेंगे? इनके ने मुख्यमंत्री बनाए मध्य प्रदेश का।
दस साल में कुछ तो अच्छा लगा होगा ना?
दस साल में कुछ अच्छा नहीं लगा, सिर्फ जनता को बेवकूफ़ बनाया गया है।
हाँ।
आप जनता के निचले स्तर पर जाके देख लो ना, बेरोजगारी कैसी फैली हुई है, धंधों की हालत देखो, धंधे इतने चौपट पड़े हैं कि लोग ना बोल सक रहे हैं ना अपनी अंदर की आहें बता सक रहे हैं।
हम्म।
ये स्थिति है।
लेकिन वो जि, जिस
सिर्फ बड़े व्यापारियों को बहुत बड़ा फायदा है, जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो फ़ायदा ले रही हैं मोदी जी से, उनका कर्जा माफ़ हो रहा है करोड़ों का, पाँच पाँच दस दस हज़ार करोड़ों का उनका कर्जा माफ़ होता है।
हाँ।
हमारे किसान का यदि दस हज़ार का कर्जा है तो वो माफ़ नहीं होता बैंक से।
अच्छा।
ये स्थिति बनी हुई है।
हाँ।
और ये इलेक्ट्रल जैसी बॉन्ड जैसी स्थिति लेके आए, चंदा लिए, और आज कांग्रेस को तुमने हर तरफ से बंद किए हो।
हाँ। हाँ। अयोध्या में राम मंदिर बना, उसका कुछ प्रभाव पड़ेगा जगह जगह?
अयोध्या में राम मंदिर कोई इनके पुश्तैनी पुरखों का राम मंदिर नहीं है, ये हमारे सनातनियों का है।
हाँ। हाँ।
इसकी यदि आप नींव उठा के देखो तो राजीव गांधी जैसे नेताओं ने ताला खुलवाए, वहाँ से अरुण गोविल जैसे को स्टार प्रचारक बना के मेरठ से चुनाव के लड़वा रहे।
हाँ। लड़वा रहे। हाँ।
और आज की स्थिति ये है कि उनके उस राम मंदिर बनाने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
अच्छा।
राम मंदिर हिंदुओं का है, सनातनी है।
खुश हैं आप?
हाँ, हम राम मंदिर से तो हम खुश हैं।
हाँ।
ये कार्य ऐसा है कि हम इससे तो खुश हैं।
हाँ।
इससे नहीं, वोट तो हम विकास पे देंगे।
लेकिन वोट नहीं देंगे इस नाम। अच्छा।
जो विकास दर गिरी हुई है वो देखते हुए हम वोट देंगे।
हाँ। वो तो कह रहा है बहुत अच्छा विकास कर दिया, कह रहा है अच्छे दिन आ गए, बीजेपी कह रही है।
अच्छे दिन चले गए, आज 2014 के पहले ही अच्छे दिन थे।
अच्छा। हम्म।
2014 के पहले हमने अच्छे दिन देखे थे, उसके बाद तो सारे दिन बेकार हो गए।
ये बीजेपी कह रही है 400 पार, धरातल पे क्या है, गांव में क्या है?
अब वो तो सारे जो कैंडिडेट हैं उनके सारी चोरी के हैं, नहीं तो दबाव के हैं।
हाँ। हाँ। चोरी के हैं, दबाव के हैं, मतलब?
और वो चोरी के हैं, दबाव के हैं, कोई बिके हुए गए हैं, किसी सीबीआई वाले गए हैं।
हाँ। हाँ।
अभी प्रफुल्ल पटेल को देख लीजिए, आठ महीना पहले एनडीएम शामिल हुए, कल आप तो मीडिया वाले हैं, आप जानते हैं उनकी क्लो, फाइल क्लोज डाल डाल दी उनने, सीबीआई ने, ईडी ने डाल दी उसकी।
हम्म, तो लगता है 400 पार होगा नहीं होगा?
बिल्कुल नहीं होगा।
अच्छा, नए नवेले जो सीएम बने हैं, नए नवेले जो सीएम बने हैं प्रदेश में, उसके उनके नाम पर कुछ लगता है मोदी जी को वोट पहुंचेगा?
यहाँ जी, आपने बहुत अच्छा सवाल किए, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि वो विकास में कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं।
हाँ। अच्छा।
उनका काम केवल कांग्रेस के लोगों की ज्वाइनिंग कराना है।
अच्छा, बीजेपी में।
विकास हाँ, उनने एक बस कुछ नहीं किए हैं।
हाँ।
अभी इनके कुछ दिन पहले चुनाव के पहले एक विकास यात्रा आई थी, तो विकास यात्रा आई तो उसमें कई करोड़ लाखों लोगों के उसमें उद्घाटन कर दिए और उसका अभी कुछ कुछ नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है।
हाँ। हम्म।
उद्घाटन हो गया उसका, विकास यात्रा आई एक दो बार और उद्घाटन हो गया और उसके बाद अभी तक कुछ हुआ ही नहीं उसका।
अच्छा। हम्म।
एक सरपंच साहब मिले मुझे तो बोले यार फलाने फलाने आए थे हमारे बीजेपी के, कल नारियल तोड़ के चले गए, इतने पैंतीस लाख के उद्घाटन कर दिए।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो जनता मेरे मुख देखने लगी कि भाई पैंतीस लाख का विकास गांव हुआ कहाँ है।
अच्छा, विकास ढूंढ रहे।
विकास ढूंढ रहे हैं, जनता मेरे ऊपर शक कर रही है कि कल तो बीजेपी के नेता आए थे, बता गए कितने करोड़ का इतने लाख के यहाँ हमने भूमि पूजन करे हैं, वो देख नहीं रहा।
हाँ।
जितने सालों से छिंदवाड़ा में कांग्रेस का सांसद है उससे काफ़ी थोड़ा बहुत कम मेरे नॉलेज में अपडेट में नहीं हूँ, परंतु काफ़ी समय से सिवनी में भी भाजपा का सांसद है।
अच्छा।
अब आप भाजपा का विकास देख लीजिए और छिंदवाड़ा में कांग्रेस का विकास और कमलनाथ जी का विकास।
हाँ। और बंटी साहू कैसे कैंडिडेट है?
बंटी साहू तो दो बार अभी कमलनाथ जी से हार चुके हैं।
हाँ।
दो महीने पहले उनचालीस से अड़तीस हज़ार के लगभग वोटों से वो अभी हारे हैं।
लेकिन कह रहे इस बार तो जीत के जाएंगे, मुख्यमंत्री आ रहे हैं प्रचार करने के लिए उनका।
कहने से क्या होता है? पिछले देखो भारतीय मुख्यमंत्री आ रहे हैं, पिछले बार अमित शाह जी आए, स्मृति ईरानी जी आए, शायद योगी जी आए हैं, शायद मैं क्या झूठ बोलने के आदमी परासिया तरफ शायद योगी जी आए, पूरे कैबिनेट के पूरे मंत्री आए केंद्र के राज्य के, और फिर भी सात जीरो से कांग्रेस ने फिनिश करी, सात जीरो से कांग्रेस ने फिनिश करी है।
हाँ। हाँ। तो ऐसे ही लग रहा है।
फिर होगा, कमलनाथ आएगा, निश्चित तौर से आएगा।
हाँ। चलिए आप बताइए भाई साहब, मोदी जी कह रहे हैं, आप बताइए क्या नाम है?
मोहन सिंह वर्मा जी।
मोहन सिंह वर्मा। तो वर्मा जी थोड़ा सा आप लोग इधर इधर आ जाइए, थोड़ा सा इधर आ जाइए। हाँ, तो वर्मा जी ये बताइए आ, कि आ, कैसे देख रहे हैं एनडीए की एक तरफ जो है वो लहर चल रही है, दूसरी तरफ इंडिया की लहर चल रही है, अब इस लहर में आप किस किस तरफ हैं?
उसमें कोई कोई शक नहीं कि लहर है, वो तो 400 पार आने 400 पार।
जिस तरीके से बीजेपी 400 के पार कह रही है, विपक्षी पार्टी आरोप लगा रहे कि सीबीआई ईडी के जरिए क्या 400 पार करेंगे?
वो तो जो गलत करेगा, करप्ट रहेगा, वो चाहे कोई भी हो, उसको तो सीबीआई और उसको झेलना पड़ेगा ना।
हाँ। हाँ। हाँ।
करप्ट रहेगा तो उसके लिए कौन ना, ना मतलब जिम्मेदार, वो स्वयं जिम्मेदार है। यदि गलत है, उनके पास सबूत है जब तो
और वो अगर वो नेता बीजेपी में चला जाए फिर?
तो वो उनकी जांच तो जारी है ना।
हाँ।
कौन जा रहा है, वो कहाँ जा रहा है, वो तो जेल में है।
हाँ।
जेल में है वो। मोदी मैजिक चल रहा है देश में 400 पार होगा और 77 से रिकॉर्ड है ग्राम पंचायत मुआरी का कि यदि उठा के देख लीजिए कि यहाँ भाजपा कांग्रेस कभी यानी मतलब एक बार भी यदि कोई बता दे, मैं दावे से कह रहा हूँ रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए।
चल रहा है। चलिए। हाँ। हाँ। ठीक। हाँ। ठीक है। आप बताइए भाई साहब क्या नाम है? अच्छा नहीं बोलेंगे आप। आप बताइए भाई साहब क्या नाम है?
मेरा नाम कृष्ण कुमार वर्मा मुआरी से हूँ वर्मा मुआरी से।
कृष्ण कुमार। अच्छा तो कृष्ण जी ये बताइए कि छिंदवाड़ा में क्या होने वाला, थोड़ा तेज बताइए।
मैं ज़्यादा तो नहीं बोल सकता मैं, पर कमलनाथ जी का अच्छा काम है।
हाँ। हाँ।
बीमारी में इलाज में पैसे देते हैं और फीस माफ़ करते हैं और बहुत से उनके अच्छा काम है है ना?
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और बहुत भारी मतों से नकुल नाथ जी जीत रहे नहीं दे रहे नहीं दे रहे इस बार।
बंटी साहू टक्कर नहीं दे रहे हैं? हैं? लेकिन वो तो कह रहे हैं कि भैया मुख्यमंत्री आ रहे हैं उनके नामांकन के लिए, तो कुछ तो दाव होगा ना प्रभाव।
नकुल नाथ जी बहुत लंबी वोट से भारी मतों से जीत रहे हैं नकुल नाथ जी।
अच्छा कितने वोट से जीत रहे हैं?
बहुत भारी मतों से।
अच्छा चलिए आप बता दीजिए भाई साहब क्या नाम है?
आगे।
सुंदरलाल वर्मा।
हैं? तो थोड़ा तेज बोलिए ना, एकदम ऐसे बिल्कुल धीरे धीरे लगना चाहिए ना भाई, छिंदवाड़ा की जनता है।
हाँ तो है तो
हाँ क्या सोच रहे हैं बताइए, छिंदवाड़ा में क्या होगा इस बार?
हम कमलनाथ जी को वोट देंगे।
अच्छा कमलनाथ जी को क्यों देंगे?
मर्ज़ी हमारी।
हैं?
मैं बोलना चाहूँगा कि ये बीजेपी वालों के पास जो कौरव सेना है ना, ये पूरी लगा लें।
हाँ। हाँ।
हमारे पास कमलनाथ जी के रूप, कृष्ण जी के रूप में कमलनाथ जी हैं जो विजय होंगे और लगभग एक लाख वोटों से ज़्यादा वोटों से वो विजय होंगे।
अच्छा। हाँ। ठीक है, आप बता दीजिए भाई साहब।
वो इसलिए जीतना चाहते हैं क्योंकि सभी को सुखपाल दुर्वे जी।
हैं? क्या पहले नाम बताइए। शिवपाल जी। तो क्या सोच रहे हैं बताइए, छिंदवाड़ा में इस बार क्या होगा,
छिंदवाड़ा में वही होगा जी, कमलनाथ जी जीतेंगे क्योंकि उनने विकास किए हैं, सभी यंग लोगों को मतलब रोज़गार से लगाए हैं।
क्यों जीतेंगे? हाँ। हाँ।
हाँ, और बीजेपी ने क्या करी, सिर्फ मतलब महिला को एक हज़ार रुपये दिए, साढ़े बारह सौ, और के, के सम्मान नहीं दी, कोई विकास किया क्या?
अच्छा। हाँ। हाँ। हाँ।
सिर्फ पैसे देने से कुछ नहीं होता।
तो छिंदवाड़ा के लिए बीजेपी ने भी तो कुछ किया होगा।
यंग यंग लोगों के लिए रोजगार दो ना आप, रोजगार दीजिए।
हाँ। हम्म।
जो लोग फालतू घूम रहे क्या कर रही है, हैं?
हम्म।
कहाँ की चोरी हमारी कर रहा है, या नहीं करते ना,
छिंदवाड़ा के लिए बीजेपी ने क्या किया है
कुछ नहीं किया ना, कुछ नहीं किया बीजेपी ने।
बताइए?
अभी आपने क्वेश्चन किया अयोध्या को लेकर के, राजीव गांधी जी ने उसका ताला खुलवाया और कोर्ट से इसका निर्णय आया।
हाँ। हाँ। हाँ।
किससे निर्णय आया?
कोर्ट से।
यदि ये अध्यादेश लाते, यदि ये अध्यादेश लाते, कानून लाते, तो अपन बोलते कि ये भाई सरकार ने करी।
हम्म। हम्म।
हाई सुप्रीम कोर्ट के बाद कोई कोर्ट नहीं होता।
हम्म।
हाई कोर्ट का निर्णय कांग्रेस के समय में आया था, तब भी निर्णय हिंदुओं के पक्ष में आया था।
हम्म। हम्म।
और रही बात कांग्रेस ने अभी जो मंदिर के मामले में निर्णय ली है, सरस जो शंकराचार्य जी हैं, चारों शंकराचार्य जी हैं जो हिंदू धर्म के मार्गदर्शक हैं, मैन है, भगवान है शंकराचार्य, उनके उनके निर्देश के अनुसार कांग्रेस ने उसका पालन करी।
हम्म। हम्म।
एक चीज़। दूसरी चीज़, बेरोजगारी क्या है इसके आंकड़े आप उठा सकते हैं।
हम्म।
जब हम लोग पढ़ाई करते थे, कांग्रेस की गवर्नमेंट हुआ करती थी, हम पैसे नहीं रहते थे, इतने इतने फॉर्म वैकेंसी डालना पड़ता था, एक डाली दूसरी डाली दूसरी डाली तीसरी।
हम्म। हम्म।
आज रेलवे प्राइवेट में चल गई, लोगों की जॉबें नहीं लगी।
हम्म। कह रहे हैं उससे देश का भला होगा, बीजेपी कह रही है।
प्राइवेट में जाने से भला होगा
कह रहे जल्दी जल्दी काम होगा, सरकारी काम अटका रहता था।
कैसे काम कैसे होगा? प्राइवेट में जाने से कैसे होगा, कैसे होगा बताइए ना।
हाँ। कह रहे जल्दी थोड़ा फास्ट हो जाएगा काम, नहीं होगा।
कुछ फास्ट नहीं होगा।
प्राइवेटीकरण हो रहा है, प्राइवेट नहीं हो रहा ना, प्राइवेटीकरण हो रहा है। उसमें जो स्टाफ रखा जा रहा है वो प्राइवेट का रखा जा रहा है। बहुत से लड़के तैयारी कर रहे हैं, कब से तैयारी कर रहे हैं,
हम्म। अच्छा ये बताइए, मोदी जी के दो चार काम तो अच्छे लगे होंगे दस साल में,
ओवर एज हो गए। मोदी जी की मुझे तो कोई काम याद अच्छे नहीं
कुछ तो लगा होगा, कोई नहीं?
लगे, मुझे तो ऐसा लगा नहीं उनका। अच्छा एक बात बताइए, हमारे गांव में एक परंपरा है, जब दो बच्चे लड़ते हैं तो पड़ोसी क्या करता है, पहले खुद के बच्चे को मारता है, दूसरे के बच्चे को नहीं मारता।
हाँ हाँ हाँ
मोदी जी खुद की घरवाली कब के छोड़ चुके हैं, अब पर्सन फिर दूसरे की यदि तलाक दे दे तो वो दिक्कत उनके, और खुद की बीवी कब के छोड़े।
हाँ, चलिए पर्सनल मुद्दा है। हम्म
पहले दो बार हलफनामा में दे चुके हैं।
हाँ
हिंदू धर्म सनातन धर्म क्या बोला जाता है कि झूठ बोलना सबसे बड़ा पाप है।
हाँ हम्म
उनने जब मुख्यमंत्री रहते हुए दो बार हलफनामा दिए कि मैं विवाहित नहीं हूँ, सही बोल रहा हूँ मैं।
हम्म हम्म हम्म
फिर तीसरी बार में प्रधानमंत्री जब दूसरी बार बने या प्रधानमंत्री के लिए फॉर्म डाले तो कहते कॉलम में टिक टिक कर रहे हैं कि नहीं मेरी पत्नी है, शायद भूल जाते हैं वो, ऐसा है।
हम्म हम्म। अच्छा ये बताइए कि आ, जिस तरीके से बीजेपी 400 के पार कह रही है और दूसरी तरफ वो कह रहा है कि मोदी की गारंटी है, कई जगह आपने रैलियों में भाषण में सुना होगा, इस गारंटी पे आपको भरोसा क्यों नहीं है? और 140 के करोड़ के परिवार में आप लोग आते हैं या नहीं आते?
हमको गारंटी इसलिए नहीं है, अभी दो साल हो गए।
हाँ। हम्म
आप मुआरी देख रहे हैं, इस तरफ कैमरा करना भैया जरा, इस तरफ कैमरा करिए भैया आदरणीय जी।
हम्म हाँ हाँ हाँ
कच्चे मकान देखिए आप, 2022 में मोदी जी ने पक्के मकान के लिए बोले थे, देखिए मकान देखिए,
हाँ हाँ।
एक नहीं बना।
मकान देखिए, एक साल से एक मकान, दो साल से कोई मकान नहीं आए। ये गारंटी है। 2022 कब का निकला, कब का निकला है, 2024 चलने लगा। अब ये गारंटी जो देखिए, इधर घुमाइए भाई साहब।
वो तो कह रहे हैं तीसरे टर्म में जब सरकार बनेगी तो बहुत बड़े बड़े फैसले लिए।
तो टर्म टर्म कब तक बढ़ाओगे, टर्म नहीं, कब तक टर्म बढ़ाओगे, कैसे टर्म बढ़ाओगे?
हाँ
आंकड़ों पे बात करूँ ना, निर्मला सीतारमण के हस्बैंड जो अभी उसमें मंत्री हैं, मोदी जी के मंत्री हैं, जो क्या बोलती हैं कि प्याज नहीं खाती, और जो जो गौ मांस का तस्करी हो रही है उस कंपनी से चंदा आया है, वो आपने भी देखा, हमने देखा, सबने देखा कि जो गौ मांस का जो निर्यात हो रही है, जो कंपनी गौ मांस को वो कर रही है, उस पर उससे चंदा लिए, और वो पे लहसुन प्याज नहीं खाती।
हाँ कैबिनेट में, हाँ। हम्म
उनके हस्बैंड ने बोले कि इलेक्ट्रॉल बॉन्ड जो आया है वो सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा भ्रष्टाचार, देश का नहीं दुनिया का। बेरोजगार हमारे साथ ही घूम रहा है, युवा घूम रहे हैं। सरकार आंकड़ा देना एक साल में कितने लोगों को जॉब दी।
नाराज हैं।
नाराज है युवा, नाराज है। और जो जो मामला है ईवीएम का, आप मीडिया से है, ईवीएम का मुद्दा सबसे पहले लालकृष्ण आडवाणी जी ने उठाया, कांग्रेस ने नहीं उठाई।
अच्छा ये जो
आपको याद होगा 2009 या जिस जो चुनाव आया था, सबसे पहले आडवाणी जी ने उठाया। एक चीज़, दूसरी चीज़, जब भी उसकी वीडियो जब बाहर आते हैं ईवीएम बिगड़ने की, तो उसकी उसका वोट फूल में क्यों जाता? उसमें आठ दस पंद्रह बीस निशान रहते हैं जो जितने प्रत्याशी, उसका फिर वो जब वो बिगड़ती है, खराब होती है, तो वो वोट भाजपा भाजपा वाले में क्यों जाता? एक भी वीडियो आप मुझे दिखा दीजिए। जो ये भी मैं निश्चय मैं नहीं कह रहा हूँ।
तो ईवीएम पे भी डाउट,
अभी एक कहीं के जो प्रत्याशी है उनको उनके गांव से खुद को वोट नहीं मिला तो वो हाईकोर्ट गए हैं शायद।
हम्म।
अब उनका नाम और वो नहीं पता, मैंने पढ़ा था।
अच्छा आखिरी सवाल, बीजेपी कह रही है उनतीस उनतीस सीटें इस बार जो है एमपी से लेकर जाएंगे।
निश्चित तौर से सात से दस सीटें मध्य प्रदेश से, सात से आठ सीटें राजस्थान में, चार से पाँच सीटें छत्तीसगढ़ से, और यूपी में भी उनकी सरकार सीटें कम होगी, दिल्ली में भी उनकी सीटें एक ही दो आ पाएंगी मुश्किल से। इंडिया गठबंधन जीतेगा वहाँ, और जी अपने दम पे इस बार सरकार नहीं बना पाएंगे। और जो इनके साथ जुड़े हैं, भय बिन होए ना प्रीत, केवल भय के कारण जुड़े हैं लोग, इनके कारण जो जुड़े हैं भय के कारण जुड़े हैं, भय के कारण जुड़े हैं।
चलिए। अच्छा, भय के कारण जुड़े हैं। क्या भय है?
क्या ईडी का भय है, सीबीआई का भय है, ये तो वॉशिंग पाउडर बन गए हैं ना।
अगर भय है। अच्छा,
प्रफुल्ल पटेल कैसे थे, मोदी जी बता दे।
हाँ,
चलो हिंदू है मोदी जी मान लिया, बहुत सच्चे हैं मैंने मान लिया। प्रफुल्ल पटेल के बारे में बयान देते हैं, दो दिन बाद वो उनकी पार्टी में ज्वाइन कर लेते हैं। कुछ तो शर्म करो, कुछ तो लिहाज करो, मैंने दो दिन पहले क्या बोला हूँ। प्रफुल्ल पटेल का देख लो आप, शिंदे को देख लो, खड़गे को देख लो, उनके सबको देख लो, उनके जो उनकी पार्टी में सिर्फ एक नेता अच्छा है गडकरी को, बाकी कोई नहीं है।
चलिए भैया, ये गांव की जनता है और गांव में क्या कुछ माहौल चल रहा है, लगातार हम लोगों से बातचीत करते हैं। दादा आपका भी नाम बता दीजिए।
नाम का बता है।
हैं? चलो नाम छोड़ दो, आप काम बता दो, छिंदवाड़ा में कौन बेहतर लग रहा है इस बार चुनाव है?
सियाने आदमी हम बोल के नहीं आता कुछ।
हैं?
सियाने आदमी बोल के नहीं आता।
सियाना आदमी तो आप सियाने हैं, हैं? तो बोलेंगे नहीं।
हम्म हम्म।
चलो चाचा सियाने हैं, और तो आप भी तो नहीं बोले, आप बताओ नाम बताओ।
बोलो बोलो दो शब्द
चलो हैं?
शंकर वर्मा शंकर वर्मा हम्म।
तो क्या हो रहा है छिंदवाड़े में इस बार?
कौन जीतेगा?
इस बार ये बांध के लिए लड़ रहा है किनारे में पानी नहीं मिल रहा घर का।
तो छिंदवाड़ा का माहौल क्या है बता दीजिए।
कौन?
ठीक ठाक कमलनाथ जी हाँ।
हैं? कमलनाथ जी। क्यों कमलनाथ जी क्यों जीतेंगे?
जीतेंगे ना काहे नहीं जीतेंगे?
नहीं मतलब क्यों जीतेंगे पूछ रहा हूँ ना मैं।
तो वोट देंगे जब तो जीतेंगे।
चलिए भैया, ये गांव की जनता है और गांव की पब्लिक से लगातार बातचीत करते रहेंगे, कुछ खट्टी कुछ मीठी, और तमाम लोगों से लगातार आपको आ, मुद्दा पहुंचाते रहेंगे गांव का।
अब गांव का एक मुद्दा है।
फिलहाल के लिए नमस्कार।